हेलो प्यारे बच्चों बच्चों कैसे हैं आप सभी? I hope कि सभी अच्छे होंगे। बच्चों आज की इस वीडियो में हम कक्षा पाँच के विषय पर्यावरण अध्ययन के NAS Practice Paper के कार्यपत्रक आठ को सॉल्व करेंगे। तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो शुरू करते हैं। पार्ट सत्रह, फांद ली दीवार। प्रश्न है, हमारा राष्ट्रीय खेल कौन सा है? तो क्रिकेट, वॉलीबॉल, बास्केटबॉल या फिर हॉकी। तो बच्चों आंसर है ऑप्शन नंबर घ, हॉकी जो है हमारा राष्ट्रीय खेल है। नेक्स्ट है, आफरीन का भाई अपने दोस्तों के साथ क्रिकेट खेल रहा था। आफरीन भी उनके साथ खेलना चाहती थी, परंतु उसकी दादी ने कहा क्रिकेट सिर्फ लड़कों के लिए है। आज के संदर्भ में इस स्थिति के लिए सही कथन का चुनाव कीजिए। तो बच्चों ऑप्शन है, लड़कियों को क्रिकेट नहीं खेलना चाहिए, तो बच्चों गलत है, खेलना चाहिए। लड़कियां घायल हो सकती हैं, तो बच्चों गलत है, जो भी खेल खेलेगा वो भी घायल हो सकता है, चाहे वो लड़का है या लड़की है। लड़कियां और लड़के दोनों ही क्रिकेट खेल सकते हैं, तो हाँ बच्चों बिल्कुल सही बात है, इसमें कोई भेदभाव नहीं होना चाहिए, लड़कियां और लड़के दोनों ही क्रिकेट खेल सकते हैं। तो बच्चों आंसर है ऑप्शन नंबर ग। नेक्स्ट है, सही कथन का चुनाव कीजिए। लड़कियों और लड़कों के अधिकार समान हैं। समाज में लड़कों का सामाजिक दर्जा यानी कि परिस्थिति जो है ऊंची है। लड़के एवं लड़कियां दोनों का आधुनिक समाज में समान सम्मान है। तो बच्चों इनमें सही कौन सा है? तो यानी कि पहला व तीसरा, लड़कियां और लड़कों के समान अधिकार हैं और लड़के एवं लड़कियां दोनों का आधुनिक यानी कि जो प्रेजेंट हमारी सोसाइटी है उसमें बराबर का सम्मान है। तो बच्चों आंसर है ऑप्शन नंबर ग। नेक्स्ट है, लड़कियों एवं लड़कों को में समान अवसर दिया जाना चाहिए। किसमें? केवल खेलों में। तो बच्चों ये गलत है कि केवल खेलों में दिया जाए, बाकी किसी भी क्षेत्र में ना दिया जाए, केवल घर में, केवल विद्यालय में या फिर प्रत्येक क्षेत्र में। तो बच्चों लड़कों एवं लड़कियों को समान अवसर दिए जाने चाहिए, कहाँ? प्रत्येक क्षेत्र में। तो आंसर है ऑप्शन नंबर घ। अब है बच्चों पार्ट अट्ठारह, जाएं तो जाएं कहाँ। प्रश्न है, ग्रामीण लोगों का मुख्य व्यवसाय क्या होता है? खेतीबाड़ी, सिलाई, रंगाई पुताई या फिर भवन निर्माण। तो बच्चों आंसर है ऑप्शन नंबर के, खेतीबाड़ी। नेक्स्ट है, नदियों पर बांध के लिए बनाए जाते हैं, किस लिए? आवास प्रदान करने के लिए यानी कि रहने के लिए, भूकंप रोकने के लिए, बिजली बनाने के लिए या फिर वनों के विकास के लिए। तो बच्चों आंसर है ऑप्शन नंबर ग, बिजली बनाने के लिए। नेक्स्ट है, जैनी अपने परिवार के साथ गांव में रहती है। इस साल गांव में अकाल पड़ा जिसके कारण वहां कोई काम धंधा नहीं था। इस परिस्थिति में जैनी के परिवार को क्या करना चाहिए? तो बच्चों ऑप्शन है यहाँ पर, सरकारी सहायता की प्रतीक्षा करनी चाहिए, अकाल के समाप्त होने का इंतजार करना चाहिए, कुआं खोदना चाहिए या फिर काम धंधे के लिए नज़दीकी स्थानों की ओर प्रवासन करना चाहिए। तो बच्चों आंसर है ऑप्शन नंबर घ, नेक्स्ट है, लोग गांव से शहर की ओर के लिए प्रवास करते हैं, किस लिए? शांत और आरामदायक जीवन के लिए, अच्छे भविष्य और रोजगार के लिए, प्रकृति के समीप आने के लिए या फिर खेती बाड़ी करने के लिए। तो बच्चों आंसर है ऑप्शन नंबर ख, अच्छे भविष्य और रोजगार के लिए। नेक्स्ट है, रोहन का परिवार हाल ही में शहर आया है, सही कथन का चुनाव कीजिए। शहर गांव से अधिक भीड़ भाड़ वाला है, शहर में सड़कों के किनारे फलदार पेड़ हैं, या फिर शहर में जलापूर्ति पर्याप्त है, शहर में आवागमन यानी कि आने जाने की सुविधा नहीं है। तो बच्चों आंसर है ऑप्शन नंबर फर्स्ट, शहर गांव से अधिक भीड़ भाड़ वाला है, यानी कि शहर में बहुत अधिक भीड़ है। नेक्स्ट है, नदियों पर बांध बनाने से निम्नलिखित में से कौन सी परिस्थिति उत्पन्न होती है? बांध के आसपास बड़े शहरों का बसना, या फिर बांध के आसपास फसलों का उगना, बांध के आसपास दवाई की फैक्ट्री लगना, या फिर बांध के आसपास बसे लोगों का विस्थापन, यानी कि वहाँ पर लोग नहीं रहते हैं। तो बच्चों आंसर है ऑप्शन नंबर घ। अब है बच्चों पाठ उन्नीस, किसानों की कहानी बीज की जुबानी। प्रश्न है, चित्रों को देखिए तथा उचित क्रम में व्यवस्थित विकल्प को छांटिए। तो बच्चों यहाँ पर है बच्चों कि रोटी जो है कैसे बनाई जाती है। तो सबसे पहले क्या होगा बच्चों, फसल जो है घर लाई जाएगी, जैसे गेहूं है तो गेहूं को घर पे लाया जाएगा, उसके बाद बच्चों उसे साफ किया जाएगा, फिर बच्चों उसके बाद क्या होगा, उसे पीस कर उसका आटा बनाया जाएगा और उसके बाद उसकी रोटी बनाई जाएगी। तो बच्चों इसका सीक्वेंस कौन सा है, पहले तीसरा नंबर, उसके बाद चौथा, फिर पहला और उसके बाद दूसरा, यानी कि इसका आंसर है बच्चों ऑप्शन नंबर ग। नेक्स्ट है, बाजरे के दानों से आटा कैसे बनाते हैं? तो बच्चों यहाँ पर है दानों को गूंथ कर लोई बनाने से, या फिर दानों को चक्की में पीस कर, या फिर दानों को पानी में भिगोकर, या दानों को छलनी से छानकर। तो बच्चों आटा कैसे बनाते हैं? दानों को चक्की में पीस कर बनाते हैं, चाहे वो बाजरे के दाने हों या गेहूं के दाने हों या फिर मक्का के दाने हों। नेक्स्ट है, एक किसान ने अपने खेत में कपास उगाई, उसका परिवार कपास से कपड़ा बनाना चाहता है। वे कपास की कताई करेंगे कैसे? चरखे से, रहट से, कोल्हू से या फिर चक्की से। तो बच्चों आंसर है ऑप्शन नंबर क्या है, चरखे से। नेक्स्ट है, फसलों को रोगों से बचाया जा सकता है कैसे? नए बीज बोकर, दवाइयाँ छिड़क कर, खेत में रासायनिक खाद डालकर, जुताई के लिए ट्रैक्टर का उपयोग करके। तो बच्चों आंसर है ऑप्शन नंबर ख, दवाइयाँ छिड़क कर। नेक्स्ट है, केंचुए को किसानों का मित्र कहा जाता है क्योंकि यह खरपतवार को समाप्त करता है, यह चूहों को मार देता है, यह बुवाई में मदद करता है, यह मृदा की उर्वरता में सुधार लाता है। तो बच्चों आंसर है ऑप्शन नंबर घ, यह जो मिट्टी है मिट्टी की उर्वरकता में सुधार लाता है। बच्चों यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर करना ना भूलें और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.